भाई साहेब 1975 में फिल्म sholay आया था और ये फिल्म कई सारे रिकॉर्ड तोड़े थे। यही नहीं, इस फिल्म में जो भी अभिनेता अभिनेत्री अभिनय किए थे सबका नाम अमर हो गया। उसी में से एक अभिनेत्री थी leela mishra, जो मौसी का रोल अदा की थी, यानी धरम जी की मौसी बनी थी। धरम जी ही नहीं, यानी जो भी कलाकार थे इस फिल्म में सबका मौसी बने थे। वैसे आप sholay फिल्म देखे होंगे तो उस सीन को कैसे भूल पाइएगा जब धरम जी पानी टंकी पे चढ़ जाते हैं और कहते हैं बसंती से शादी करवा दो, नहीं तो हम ऊपर से ही कूद के जान दे देंगे, और साथ में बियर की भी बोतल रखते हैं। लेकिन बाद में मौसी बोलती है उतर जा बेटे उतर जा, शादी करा देंगे। फिर धरम जी बोलते हैं बसंती बोलेगी फिर उतरेंगे, तो बसंती यानी हेमा मालिनी, हेमा मालिनी भी बोलती है उतर जाओ धर्म, ये बीरू हम शादी करेंगे। फिर जाके धर्म जी ऊपर से उतरते हैं। हालांकि देखिए ज़माना कितना बदल गया। उस ज़माने की अभिनेत्री leela mishra फिल्मों में काम करती थी तो शर्त रखती थी कि हम अपने माथे से दुपट्टा नहीं हटाएंगे, पल्लू नहीं हटाएंगे। लेकिन अब की अभिनेत्री यानी जो पाँच एक फिल्मों में भी, एक फिल्मों में भी काम न की हो, वो जब डायरेक्टर के पास पहुंचती है तो पल्लू दुपट्टा की तो बात छोड़िए, अपना पेट खुलेआम दिखा के पहुंचती है। तो इसे कोई बड़ा अभिनेता अभिनेत्री नहीं कहलाता है। अभिनेता अभिनेत्री उन्हीं को कहा जाता है जो अपने एक्टिंग, अपनी डांसिंग, अपने हुनर हुनर अपना कला लोगों को दिखाए। पेट ये सब दिखाने के कोई ज़रूरी नहीं है। आप कपड़ा ढक के रहिए और अपना एक्टिंग दिखाइए, तब लोग आपको एक्टिंग देख के खुश होंगे। खैर आपको क्या कहना है उस ज़माने के अभिनेता और उस ज़माने की अभिनेत्री क्या कला करती थी, क्या एक्टिंग करती थी, अपने एक्टिंग के बदौलत नाम कमाते थे। लेकिन अब के अभिनेता अभिनेत्री के देखिए कितना ज़माना बदल गया। मतलब खुलेआम अपना पेट देख, पेट दिखा के, कपड़ा हटा के व्यू बटोरते हैं। मतलब इन लोगों को डांस करने आता ही नहीं, एक्टिंग करने आता ही नहीं। खैर खैर हमको क्या लेना देना, लेकिन सच्चाई बताना भी ज़रूरी है। और आप अपना कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि मौसी का रोल, मौसी जो रोल अदा की थी वो कैसा आपको लगा था और धरम जी का sholay फिल्म आपको कैसा लगा था, आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वैसे इस फिल्म में धरम जी, अमिताभ बच्चन, हेमा मालिनी, जया बच्चन, कई सारे अभिनेत्री थी। जैसे संजीव कुमार, संजीव कुमार ठाकुर बने थे। खैर आप अपना कमेंट राय में ज़रूर दीजिएगा और इस वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिएगा ताकि आप इसी तरह, और इस चैनल को फ्री में सब्सक्राइब करके नीचे लाल बटन दबाकर फ्री में जुड़ जाइए ताकि आप बॉलीवुड के उस दौर के अभिनेता और अभिनेत्री के बारे में ऐसी कहानी किस्सा सुनते रहिए।